हलो फ्रेंड्स हाव यू आपने हर वीडियो में प्रोड़क्ट डीटेल्स प्रोड़क्ट बेनिफिट्स एंड कैसे यूज करने हैं कौन से प्रोड़क्ट को कहां प्रेपलाई करना है मैं सब कुस डीटेल में बताती हूँ ताकि आप बीगिनर्स हो तो आपको बहुत इजी हो जाए मेकप करना और कौन से प्रोड़क्ट के बेनिफिट्स हैं वो सब आपको मालूम हो जाए तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें कमेंट चरूर करें और फ्रेंड्स फैमिली के साथ सेयर जरूर करें तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर यूज किया है गूड़ वाइब्स का एवकाडो टोनर टोनर आपके पीच बैलन्स को मेंटेन करता है आपके स्कीन को हाइट्रेट करता है और मॉस्टराइज करता है तो यह अपलाई करन और एक बहुत अच्छा ग्लो आपके फेस पर आजाता है यह आपके स्कीन को नरीस भी करता है इसलिए यह सीरम भी अपलाई करना काफी बेनिफीसियल होता है यह देख रहे हैं कितना अच्छा ग्लो कर रहा है इसको लगाने से रियली आपके फेस पर बहुत अच्छा ग्ल जूरी होता है अब मैं यहां यूज करने हूं इस टेक उरकी का लिब यह लिब बहुत अच्छा है काफी देर तक लिब को मॉस्टराइज करके रखता है अब मैंने यहां यूज किया है परपल सीटी एजेंट वान कंसीलर करणर करेक्टिंग पैलेट उसमें से मैंने यह ग्र का फोटो फोकस फांडेशन और यह बहुत अच्छा फांडेशन है मुझे बहुत पसंद आया इसमें मेरा सेड है नेचूरल वेज तो यह काफी अच्छा मेरे स्कीन के साथ मैच हो रहा था और बहुत अच्छे से ब्लेंड भी हो गया फैले इसको मैं अपने फिंगर से तो अच्छे से टैपनेप करके अपलाई करती हूं फांडेशन बेस को जितने अच्छे से आप ब्लेंड करोगे आपका मेकप बेस उतना फ्लोलिस क्रियेट होगा और आप हमेशा इसको ब्लेंड करने में थोड़ा टाइम दीजिए अगर आप इसको अच्छे से टाइम दे करें के अपने डरीड पहलाई कर रही हूं अपने ब्रो को Those करने के लिए ता कि जब मैं अपना खृश्य कर दो सुघ है इसको मैं अपने पूरब से रिट की हूं कुछ से प्ले हो जाए हैं मैं यहां use कर रही हूं contouring shade उसी contouring palette से और यह मैंने dark brown shade लेकर अपने face को contour किया है कुछ इस तरीके से अपने face के shape के according apply करें और इस तरीके सी line create करके apply करें nose भी contour करें अगर आप करना चाहते हैं मैं मुझे करना पसंद है क्योंकि मैं अपने नोस को हमेशा कंट्यूर करती हूँ तो इस तरीके से कुछ अपलाई कर लेना है उसके बाद इसको ब्लेंड आउट करना है कंट्यूर सेट को हमेशा उपर की तरफ ब्लेंड किया जाता है आप देख रहे होंगे मैंने अपने चिकस पर अपर वे की ओड ब्लेंड किया है और उसके बाद चिन पर इस तरीकेसे ब्लेंड आूट करना है आप इसको अच्छे से ब्लेंड आउट करो ताकि नेचूरल एफेक्ट लगे इसको अपलाई करने से कुछ वाइटीस वाइन से पूरा तो उसको नेचुरल सेड्म या फिर आप ब्रॉंजिंग भी कर सकते हैं अब मैंने यूज किया यहां पर परपल का कॉमपक्ट जो की मेरे हाथ में है मैं उसी को यूज कर रही हूं और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हैल्प से इसको पूरे फे अच्छा फिनीच देता है फिर मैंने बड़स के हल्फ से अपने नेक को कबड़ किया है और अपने फेस को भी 1 time dust out कर लिया है फिर मैं यहां आई मेकप स्टार्ट कर रही हूं जो कि मैंने यहां पर सीड ब्राउन लिया है ब्राउन का यह लाइट सीड है और इसको अपने पूरे क्रीज पर अप्लाइ करना है अगर आप आय मेकप कर रहे हो तो खसम खालोगी विदावट क्रीज सेड पिक किये अपना आई मेकप नहीं करना है सबसे पहले आपको कोई लाइट सेड लेके अपलाई करना है उसके बाद ही आप अधर कलर लेके अपलाई करो तभी आपका आई मेकप प्रोपर निखड़ा हुआ लगेगा प्रोपर पूरा कलर इफेक्ट आएगा फिर मैंने य यहां से ब्लेक आई सेड़ो लेके अपने और बी प्र अपलाई कर रही हूं ताकि मेरी जो आउट Rush का साइड एरिया है वह डार्क नजरहाएं फिर मैं यहाँ कंसीलर लेके भी इस और गस्ट कर रही हूं फिर मैं यहां पर यह सिमर आई सैडो पिक की हूँ और यहां पर यह गोल्डेन है गोल्डेन सिमर आई सैडो है फिर यह गोल्डेन लिक्विड आई सैडो है इसको मैं अपने उसी के ऊपर अपलाई कर रही हूँ जहां मैंने सिमर सीड का आई सैडो अपलाई किया था वहीं प और कंसीलर लेके मैंने अपने विंक्स को किलियर किया है ताकि इधर उधर जो भी कलर फैल गए थे वो इक्वल लाइन में क्रियेट हो फिर मैं ब्लैक और ब्राउन आई सेड़ों को मिक्स मैच करके अपने लोवर लैस लाइन पे स्मच आउट कर रही हो ताकि मेरा आई लुक कंप्लीट लगे क्योंकि अगर आपने उपर में आई मेकप किया है और नीचे स्मच आउट ना करोगे तो आपका आई थोड़ा अनिविन दीखेगा कंप्लीट नहीं दीखेगा कोई भी आई मेकप करते हो तो आप अपने आई मेकप के अकॉर्डिंग नीचे वाले लोवर लैस लाइन पे स मेकप करो गया अगर आप तो फिर मैंने यहां पर ब्लैक और ब्राउन आई सेड़ो को मिक्स मैच करके अपना आईब्रो फिल किया है मैं हमेशा ब्लैक और ब्राउन को मिक्स मैच करके अपना आईब्रो फिल करती हूं ताकि मेरे आईब्रो को नेचुरल सीड मिल सके मैं सि सिर्फ ब्राउन से अपने आई आई ब्रोज फिल नहीं करती हूं मैं हमेसा मेक्स मैच करके फिल करती हूं अगर आप भी नैचुरल सेड इफेक्ट चाहते हैं तो आप ब्लैक और ब्राउन को मिक्स मैच करके योज करिए काफी अच्छा नेचुरल लुक आएगा बट अगर अब के आइजा मिक्स करना तो आप सिर्फ ब्लैक ही यूज करना क्योंकि आपका सेड़ भलाउन मिक्स मैच कर अप और आपका अलग दीखेगा मैं इहां पर दोनों मिक्स मैंक करती हूं तो मेरा लाइतला कटलर आ जाता है अगर वह ही यहीं पर मेरे अग शुआय अगर उन जेल आइलाइनर जो की काफी अच्छा जेल आइलाइनर है मुझे बहुत पसंद आया I love this जेल आइलाइनर I highly recommend you you can purchase this you can buy this and you can use this और आप भी वाउ करोगे यह मुझे बहुत पसंद आया बहुत अच्छा है इसकी प्राइज 399 हैं बट यह 299-300 के अब आउट में आपको मिल जाएगा पर पल पर हमेशा कोई ना कोई डिसकाउंट चलती रहती है कोई ना कोई से एनी टाइम चलती रहती है तो उस हिसाब से आपको मिल जाएगा यह तो कुछ इस तरीके से लाइट विंग करते हुए मैंने अपना आई लाइनर अपलाई किया है आप देख रहे हो और यह बहुत अच्छे से अपलाई भी हो जाता है क्रीमी इसका टेक्स्चर है बहुत बहुत अच्छे से अपलाई हो जाता है अब मैंने यहां पी यह फेसे और ब्राउन आई सेडो मिक्स मैच करके समच किया था फिर मैं यहां पर थोड़ा सा कंसीलर ले रही हूं उसी कंट्यूर कंसीलर पैलेट से जो मैंने अपनी क्रीज पर अपलाई किया था फिर इसको थोड़ा सा पाउडर के साथ सेट कर दिया है क्यूंकि मैंने जब गलीटर यहां पर लूज पाउडर लगाना भूल गई थी इसलिए मेरे फॉल आउट हो गए थे तो उसको ठीक करने के लिए मैंने दुबाड़ा से कंसीलर लगा कि उसको कॉंपैक्ट पाउडर से सेट कर दिया फिर मैं यहां पर मसकरा यूज कर रही हूं जो कि मार्स का वाटर्प भणाच सेक्रा यूज को लिए मेंट कर रहे हूं तो हमयसे आप वाटरप्रूफ बेस उसक्तर यूज करणार यूज कर अशनल में तो वैशे भी मेंप्रप्रूफ हो जाता है वाटरोफ में सेनल क्टर्णा क्योंकि मैं यहां पर यह आई-लायस इस पिंग्लू लगा रही ह करी 30 सेकेंड या वन मिनिट तक आप इसको छोड़ दो जब यह 50-80 परसेंट सुख जाए तब इसको आप अपलाई करो काफी इजली यह चिपक जाएगा आपकी आइबरों के साथ अगर आप तुरत लगाओगे तो नहीं चिपकेगा और फिर दुबारा से आइलेस को मैंने मसकरा से कोट किया ताकि जो मेरे नेचुरल आइलेस है और यह जो फेक था वो दोनों आपस में मर्ज हो जाए फिर मैंने मसकरा से अपनी आइबरों पर वन वार अपलाई कर लिया ताकि मेरे आइबरों एकदम सटल सोवर दीखे फिर मै यहाँ पे वेटन वाइल का ब्लस सेड ब्लस अप्लाई कर रही हूं जिसमें लाइट ब्राउं जिसका सेड है और यह बहुत अच्छा ब्राउं ब्लस है इसको अप्लाई करने से आपके फेस भी लगेगा नहीं कि आपने बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज किया है काफी लाइट वेफ फॉर्मुला है टीनेज गल्स के लिए बहुत अच्छा ब्लस ठालेट है टीनेज गल्स को मैं हाइली रिकमेंट करूंगी यह ब्लस पैलेट यूज करने के लिए क्यूंकि मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत अनैच्छूरल लाइट वेट बलस है तो बहुत अच्छा इफेक्ट देता है मैं यहां पर वेटन वाइल का ही फोटो फोकस फिक्सिंग इस प्रेय यूज़ करें यहां पर आपने आइस पर यह कार्ड से ढग दिया था था कि मेरे जो लिक्वीड आई लाइनर आई सैडो थे वो खड़ाबना हो जाए फिर मैं यहां पर वेटन वाइल का ही हाइलाइटर यूज़ करें यह हाइलाइटर भी बहुत अच्छा है इसमें ज्यादा सिमरी पार्टिकल्स नहीं है चंकी टाइप आपके फेस पर इफेक्ट नहीं देता है काफी सटल वा इस फिर मैं अपने नोज पर आपलाई करती हूँ ऐसे फिंगर की हपसे और नोज टिप को हाइलाइट करोगी तो बहुत अच्छे लोगों इस नोज टीप को अपलाई करना बहुत हाइलाइट करना बहुत जादा अच्छा लगता है मुझे फिर अपने और फॉर्डी पर नहीं कर रही हूं नेक में सिर्फ अगर आप ज्वेलरी नहीं कैरी कर रहे हो तो यह नो यह सब बॉडरी पार्ट को हाइलाइटिंग करो काफी अच्छा अट्राक्टिव लुक आएगा और इसके बाद आप फिर दुबारा से सेटिंग एस प्रेस पर आउट कर लेना फिर मैं अपने ब्रो बोन को भी हाइलाइट कर रही हूं क्योंकि यह तो आई मेकप का इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है इसको अगर आप सौरी मेरे बैकडाउन में मुर्गे की आवाज आ रही है इसको इग्नोर करिएगा पता नहीं अभी के समय मुर्गा क्यों बोल रहा है अभी दो पहड़के बज़ रहे हैं सारे तीन और अभी मुर्गा आवाज दे रहा है बताओ फिर मैं इसको अपने टीर डक्स पर अप्लाई करती हूं यहां पर भी अप्लाई करने से आपका आई मेकप बहुत अच्छा बोल्ड आउट करता है अब यह कंप्लीट आई मेकप लास स्टेप आता है जो कि है लिपस्टिक फेवरेट इंपॉर्टेंट पार्ट आफ तब मेकप अगर आप पूरा फेस में मेकप ना करो और लिपस्टिक अप्लाई कर लो तो भी आप बहुत खुबसरत लगोगे बट मेकप और लिपस्टिक ना ऐसा दो ही नहीं सकता यह तो चंकी लग रहा था मुझे फेस पर में काफी जादा लाइटिंग दे रहा था तो मैंने इसको थोड़ा इसके कलर को डाउन करने के लिए यहां पर यूज किया है एन वाई-वे का निउड सेड लिपस्टिक है यह यह इनीड लिपस्टिक है इसको मैंने इसके ऊपर अपलाई किया है तो यह थोड़ा सा कलर इसका डार्क डीप ब्राउनिस टाइप का हो गया है जो कि यह कलर मुझे बहुत अच्छा लगड़ा था मरून टाइप का हो गया था तो फ्रेंज यह रहा मेरा फाइनल लुक आई होप आप लोगो यह लुक पसंद आया होगा अगर आप लोगो यह लुक अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताईएगा जरूर अगर आपके मन में कोई कुछ्चन है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं मैं रिप्लाई करती हूँ तो मैं मनीशा मिलती हूँ आप सबसे अपने अगले वीडि कर दो